नमस्कार दर्शकों, DHP news चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज है तारीख 17 October 2022, दिन सोमवार। हिमाचल के आज के मुख्य समाचार आपको बताने वाले हैं। सभी खबरें जानने के लिए वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिए। साथ ही आप हमारे WhatsApp group से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। चलिए शुरुआत करते हैं और जानते हैं आज के मुख्य समाचार। चुनावी दंगल में उतरने से पहले ही भाजपा ने डलवाए वोट, प्रत्याशी तय करने को पदाधिकारियों ने किया मतदान। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में प्रत्याशी तय करने के लिए भाजपा हाईकमान ने रविवार को नया प्रयोग किया। टिकट तय करने से पहले भाजपा पदाधिकारियों से 4 संसदीय क्षेत्रों के मुख्यालयों में गुप्त मतदान करवाया गया। उन्हें 1 से 5 संभावित प्रत्याशियों के नाम पर्चियों में क्रमवार लिखने के निर्देश दिए गए थे। बैठकों के बहाने संसदीय क्षेत्रों शिमला, धर्मशाला, हमीरपुर और मंडी में प्रदेश, जिला, मंडल, मोर्चों, प्रकोष्ठों आदि के पदाधिकारियों को बुलाया गया। उन्हें मौके पर ही बताया गया कि अपने पसंदीदा और जिताऊ प्रत्याशियों के नामों का गुप्त मतदान करना है। उन्हें मौके पर ही बताया गया कि अपने पसंदीदा और जिताऊ प्रत्याशी के नामों का गुप्त मतदान करना है। फिर बोर्डों निगमों के अध्यक्षों, उपाध्यक्षों, जिला परिषद, पंचायत समिति और स्थानीय निकाय के चुने हुए प्रतिनिधियों ने भी वोट डाले। शिमला से हेलीकॉप्टर में धर्मशाला, हमीरपुर और मंडी के लिए 17-17 मतपेटियां भेजी गई। इनमें 1 से 5 संभावित प्रत्याशियों के नाम पर्चियों में लिखने के निर्देश दिए गए। भाजपा ने इस नए प्रयोग की सूचना किसी भी पदाधिकारी को नहीं दी थी। यह सारा काम गोपनीय किया गया। ये मतपेटियां पहले दिल्ली से शिमला लाई गई। इसके बाद रविवार सुबह हेलीकॉप्टर से इन्हें धर्मशाला, मंडी और हमीरपुर भेजा गया। बिजली प्रोजेक्ट की फ्लशिंग टनल में एयर ब्लास्ट, एक कामगार की मौत, 3 घायल। बिजली प्रोजेक्ट की फ्लशिंग टनल में एयर ब्लास्ट होने से एक कामगार की मौत हो गई, जबकि 3 घायल हो गए। घायल रामपुर के खनेरी अस्पताल में उपचाराधीन है। हादसा शनिवार सुबह 6 बजे Himachal Pradesh power corporation limited company के लिए निर्माणाधीन बिजली प्रोजेक्ट शोंगटोंग में हुआ। जांच के लिए फोरेंसिक टीम को बुलाया गया है। एसपी किन्नौर विवेक चहल ने बताया कि हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुंचकर बिजली प्रोजेक्ट का निर्माण कर रही पटेल कंपनी के खिलाफ मामला दर्ज किया है। हादसे के कारणों का अभी तक पता नहीं चला है। वहीं मृतक गंगाराम निवासी अरसू, तहसील निरमंड, जिला कुल्लू का शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम करवाकर परिजनों को सौंप दिया गया है। इसके अलावा 3 घायल मजदूरों को रिकांगपिओ अस्पताल में प्राथमिक उपचार के बाद खनेरी अस्पताल में भर्ती किया गया।
दिवाली से पहले वेरका दूध के दामों में 2 रुपये की बढ़ोतरी। दिवाली से पहले वेरका दूध के दामों में कंपनी ने 2 रुपये प्रति लीटर बढ़ोतरी कर दी है। बढ़ी हुई कीमतें रविवार से ही लागू हो गई है। इससे पहले ग्राहकों को 1 लीटर दूध के लिए 58 रुपये चुकाने पड़ रहे थे, अब 60 रुपये चुकाने पड़ेंगे। अभी गत शनिवार को अमूल और मदर डेयरी कंपनी ने भी दूध के दामों में 2 रुपये की बढ़ोतरी की है। अब वेरका ने भी दूध के दाम 2 रुपये प्रति लीटर बढ़ाकर उपभोक्ताओं का बजट गड़बड़ा दिया है। हरजोत बैंस बोले, 2 दिन बाद जारी की जाएगी आप प्रत्याशियों की सूची। आम आदमी पार्टी के हिमाचल प्रदेश का प्रभारी बनने के बाद पंजाब के शिक्षा मंत्री हरजोत बैंस रविवार को पहली बार शिमला पहुंचे। उन्होंने कहा कि 2 दिन बाद आप प्रत्याशियों की सूची जारी कर दी जाएगी। मीडिया से बातचीत में बैंस ने कहा कि अगर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल में काम किया है तो वह शिक्षा और स्वास्थ्य के नाम पर जनता से वोट मांगे। जनता को बताया कि 5 साल में कितने बेहतर स्कूल और अस्पताल बनाए हैं। उन्होंने कहा कि भाजपा और कांग्रेस के स्वच्छ छवि के नेताओं का आप में स्वागत है। आप शिक्षा और स्वास्थ्य जैसी मूलभूत सुविधाओं के मुद्दे पर चुनाव लड़ती है। सूबे की सीमाओं पर लगाए 110 नाके, हर गाड़ी की हो रही जांच। विधानसभा चुनाव के चलते पड़ोसी राज्यों के साथ लगते सूबे की सीमाओं पर 110 नाके लगाए गए हैं। बाहरी राज्यों से हिमाचल आने वाली हर गाड़ी की जांच की जा रही है। नकदी, अवैध तरीके से रखी शराब, अवैध खनन व नशीले पदार्थों पर नजर रखने के लिए सीसीटीवी कैमरे स्थापित किए जा रहे हैं। नशीले पदार्थों को पकड़ने के लिए भी 65 दल गठित किए गए हैं। पुलिस मुख्यालय ने सभी पुलिस अधीक्षकों को प्रदेश की सीमाओं पर अतिरिक्त पुलिस बल तैनात करने को कहा है। चुनाव आचार संहिता लगते ही हिमाचल चुनाव विभाग पल पल की जानकारी ले रहा है। राज्य कर एवं आबकारी विभाग की ओर से पिछले 2 दिनों में अवैध तरीके से रखी करीब 807 लीटर शराब को कब्जे में लिया है। शराब की 325 बोतलें बरामद की गई हैं। प्रदेश में आचार संहिता लगते ही सरकार के खिलाफ खुलकर सामने आने लगी जनता। बीजेपी के खिलाफ जनता की नाराजगी कांग्रेस के अनुमान से कहीं ज़्यादा है। यह बात प्रदेश कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष एवं विधायक राजेंद्र राणा ने कही। राणा सुजानपुर ग्राम पंचायत के कक्कड़ गांव में आयोजित चुनावी जनसभा में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि जनता बीजेपी के राज से नाराज है। यह अनुमान तो कांग्रेस को था, लेकिन जनता की नाराजगी बीजेपी सरकार के खिलाफ नफरत में बदल चुकी है। इसका अंदाजा आचार संहिता लागू होने के तुरंत बाद स्पष्ट हुआ है। राणा ने कहा कि आचार संहिता का ऐलान होने के तुरंत बाद जनता खुलकर सामने आने लगी है। जिनको आचार संहिता से पहले सरकार का खौफ था, वह बेखौफ होकर अब बीजेपी सरकार के प्रति अपनी नाराजगी का नजला सरेआम जताने व बताने लगे हैं। उन्होंने कहा कि जनता महंगाई, बेरोजगारी व अग्निवीर जैसी योजनाओं पर अब खुलकर बोल रही है।
प्रतिभा सिंह की सुरक्षा बढ़ाने को चुनाव आयोग ने डीजीपी को दिए निर्देश। हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव से पहले चुनाव आयोग ने हिमाचल पुलिस महानिदेशक को पत्र लिखा है। चुनाव आयोग ने पत्र के माध्यम से डीजीपी को हिमाचल कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह की सिक्योरिटी अपग्रेड करने के निर्देश दिए हैं। चुनाव आयोग ने यह निर्देश हिमाचल कांग्रेस लीगल सेल की मांग पर दिए हैं। आपको बता दें कि 15 अक्टूबर को हिमाचल कांग्रेस लीगल सेल ने चुनाव आयोग को पत्र लिखकर प्रतिभा सिंह की सुरक्षा बढ़ाने की मांग की थी। इसी पत्र पर कार्रवाई करते हुए चुनाव आयोग ने डीजीपी संजय कुंडू को निर्देश जारी किए हैं। कांग्रेसी लीगल सेल ने प्रतिभा सिंह पर असामाजिक तत्वों से खतरा बताया था। इसके साथ ही उन्होंने उनके बेटे विक्रमादित्य सिंह को भी बार बार मिल रही खालिस्तानी तत्वों की धमकियों का हवाला दिया था, जिसके चलते चुनाव आयोग ने डीजीपी को प्रतिभा सिंह की सुरक्षा बढ़ाने को लेकर पत्र लिखा। हिमाचल में दर्दनाक हादसा, खाई में गिरी पत्थरों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली, 7 मजदूर दबे। हिमाचल के ऊना जिला में पत्थरों से भरी एक ट्रैक्टर ट्रॉली खाई में लुढ़क गई। इस हादसे में ट्रैक्टर पर सवार 7 लोग घायल हो गए। यह सभी प्रवासी मजदूर हैं। हादसा पुलिस थाना अम्ब के तहत लडोली पंचायत के थड़ा गांव में हुआ है। बताया जा रहा है कि ट्रैक्टर उतराई में जा रहा था कि अचानक अनियंत्रित हो गया और खाई में लुढ़क गया। गनीमत रही कि ट्रैक्टर खाई में पलटते हुए पेड़ों के बीच में अटक गया, अन्यथा यह ट्रैक्टर गहरी खाई में जा गिरता, जिससे जानी नुकसान भी होता। मिली जानकारी के अनुसार रविवार को एक ट्रैक्टर चालक अपनी ट्रैक्टर ट्रॉली मजदूरों के साथ पत्थर लोड कर थड़ा से पंजोआ की तरफ जा रहा था। इसी दौरान थड़ा में गहरी उतराई पर ट्रैक्टर अनियंत्रित हो गया और करीब 20 फीट नीचे खाई में लुढ़क कर पलट गया। ओपीएस पर गारंटी देने वाली कांग्रेस का हिमाचल में होगा सुपड़ा साफ। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस पार्टी में अफरा तफरी और भागम भाग मची हुई है और चुनावों के समय में नेता बनने के चाह रखे कई लोग कांग्रेस को छोड़ रहे हैं, जबकि दूसरी ओर बीजेपी प्रदेश में दिन प्रतिदिन सशक्त होती जा रही है। यह बात हिमाचल प्रदेश सरकार के शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने रविवार को मंडी में आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर संसदीय क्षेत्र के मीडिया सेंटर के शुभारंभ उपरांत आयोजित एक पत्रकार वार्ता में कही। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस के कई नेता पार्टी को छोड़ रहे हैं, जिससे आने वाले चुनावों में बीजेपी की जीत तय है। उन्होंने कांग्रेस पार्टी के भारत जोड़ो यात्रा पर भी तंज कसते हुए कहा कि राहुल गांधी तो जोड़ने की यात्रा पर निकले हैं, लेकिन कांग्रेस के नेता उनकी पार्टी को अलविदा कह रहे हैं। वहीं उन्होंने ओपीएस को लेकर कांग्रेस के द्वारा दी गई गारंटी के सवाल के जवाब में कहा कि जो पार्टी देश भर में अपने अस्तित्व की लड़ाई में लगी हो तो उनकी बातों पर गौर करने की जरूरत नहीं है। शिमला से दिल्ली लौटी सोनिया और प्रियंका गांधी अध्यक्ष पद के चुनाव में लेंगी हिस्सा।
राजधानी शिमला के छराबड़ा में कांग्रेस के अंतरिम राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी अपनी बेटी प्रियंका गांधी वाड्रा के साथ 6 दिन आराम करने के बाद रविवार को वापस दिल्ली लौट गई। सोनिया गांधी 10 अक्टूबर को शिमला में अपनी बेटी के घर छराबड़ा पहुंची थी, जबकि उनकी बेटी प्रियंका गांधी वाड्रा 4 अक्टूबर को ही शिमला के छराबड़ा स्थित अपने घर पर छुट्टियां मनाने के लिए पहुंच गई थी। दोनों एक साथ रविवार को दिल्ली के लिए वापस लौट गई। बताया जा रहा है कि अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के चुनाव में भाग लेने के लिए वह वापस लौटी हैं। आपको बता दें कि आज सोमवार को कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के चुनाव होने हैं। सोनिया गांधी व प्रियंका गांधी दोनों दिल्ली में जाकर वोट डालेंगे, इसलिए दोनों रविवार को ही दिल्ली वापस लौट गए। इससे पहले बीते रोज हिमाचल चुनाव के लिए टिकट आवंटन को लेकर हुई सीईसी की बैठक में सोनिया गांधी शिमला से ही वर्चुअल जुड़ी थी। तो ये थे आज के मुख्य समाचार। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।